क्या सब खेलने के लिए तयार है? वाँ! बहुत बढ़िया! हमारे पास है शानदार ट्वाई पजल ट्रैक और इसके लिए मुझे तुम्हारी मदद चाहिए और इसे जोडने के बाद हम इन तीन रंगीन गेंदों को ट्रैक पर ले जाएंगे तो पहले शुरू करेंगे इस लाल गुलाबी टुकडे के साथ यह थोड़ा मचली के जैसे दिखता है यहाँ फिर किसी के पैर यहाँ कुछ और यह कुछ भी हो सकता है चाहे कुछ भी हो पर यह यहाँ पर लगेगा और फिर हम इसे इस गुलाबी बटन से ही लाएंगे और अब हम यहाँ लगाएंगे एक बड़ा नारंगी चिन हमारा खिलोना बना है समुद्री दुनिया के अनुसार इसलिए हम यहाँ पर लगाएंगे मचलियों और लहरों का स्टीकर बहुत बढ़िया अब तक सब सही जा रहा है अब हम यहाँ पर लगाएंगे नारंगी और बैंगनी मचली और इस पीले बटन से हम इसे तहरा सकते हैं चलो इसे बाद बे देखते हैं अब आएगा केकड़ा पिल्च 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 जरा ध्यान से क्योंकि हम इसे यहाँ पर लगाएंगे बताओ यह क्या है यह है ओक्टोपस यह प्यारा दिखता है और समुद्र में सबसे चालाक जानवर भी आठ पैरों के साथ अपने आपको संभालना बहुत पेचिदा काम है और अब देखो फेरिस वील यह ऐसे घुमता है और यह गिंदो को दूसरे पड़ाव पर पहुँचाने में मदद करता है और अब हम इस पर लगाएंगे यह बुलबुले वाला स्टीकर ध्यान से यह यहाँ बहुत अच्छे चलो अब सीट लगाते हैं सबसे पहले लाल वाली और अब लगाएंगे जामुनी यह तीसरा रंग कौन सा है पीला सही कहा यह पीला है यहाँ पर थोड़ा कसकर यह है सबसे जरूरी स्टीकर यह बताता है कि बटन क्या काम करते हैं और इन्हें किस तरह घुमाना है अरे मैं इस नारंगे बटन में अटक गया यहाँ अब ठीक है अरे बटन के लिए हम इस स्टीकर को लगाएंगे इस पर नमबर तीन बना है हो गया चलो अब इसे एक बार घुमा कर देखते है अब ठीक है हमारे पजल टॉय में एक स्टार्टिंग लाइन है जो यह बताती है कि गेंद कहा जाती है और यह गोल यह बताता है कि गेंद को कहा पहुँचाना है यह प्यारी वेल बाहर निकल जाती है जब भी गेंद आखिर तक पहुँच जाती है और अब बारे एक साइन बोर्ड लगाने की जिस पर लिखा है रोलिंग बॉल एडवेंचर बहुत बढ़िया दोस्तों अब यह खेलने के लिए तयार है देखो दोस्तों यह है बोटली रोबोट और यह हमारे लिए सबसे पहली गेंद लेकर आ रहा है दोस्तों आब हमें पजल के साथ खेलने के लिए पहली गेंद मिल चुकी है धन्यवाद बोटली चलो फिर मिलते हैं तुम्हें यहाँ देखकर बहुत अच्छा लगा रोबोट हमेशा सहायता करते हैं हमारी यह पहली मुस्कुराने वाली गेंद हरे और नरंगी रंग की है चलो इसे स्टार्टिंग लाइन पर रखकर ट्रैक पर भेजते हैं हमें एक नमबर वाला बटन ढूणना होगा हमें इसे सबसे पहले दबाना है हाँ ये रहा लाल बटन जिस पर स्टार बना है चलो देखते हैं ये क्या करता है देखो ये गेंद को ट्रैक के दूसरे भाग में भेजता है और अब बारी है नमबर दो बटन की ये जामुनी बटन जिस पर त्रिकोन बना है अरे इसने तो गेंद को फैरिस वील तक पहुँचा दिया इस हरे बटन पर नमबर तीन लिखा है इसका मतलब यही अगला वाला है इसे घुमाते ही फैरिस वील भी घुम जाता है अब हम गेंद को दूसरी तरफ पहुचा सकते है ओहो ये अटक गई शायद ये पीला नमबर चार रोलर कुछ मदद करे इसे ऐसे घुमाने से ये पीछे की और जाता है और इस तरफ घुमाने से ये आगे चला जाता है हो गया ये है नमबर पांच गुलाबी बटन और इसकी मदद से हम गेंद को नारंगी लॉंचर की तरफ भेज सकते हैं हम पहुचने वाले हैं फिनिश लाइन से थोड़ा दूस हाँ हम पहुच गए बहुत बढ़िया दोस्तों हम दिशाओं की अनुसार चले और गेंद को पजल तक पहुचाया चलो अब अगले पड़ाव पर चलते हैं अरे बाप रे ये तो बहुत बड़ा टी रेक्स है और इसके पास तो हमारी गेंद भी है टी रेक्स तुम हमारी गेंद के साथ क्या कर रहे हो ये कोई खाने की चीज नहीं अगर तुम्हें भूक लगी है तो इसे खाओ कितना आजीब सा डाइनोसौर है अब हमारे पास दूसरी गेंद है चलो देखते हैं ये जामुनी और गुलावी है ये थोड़ी गुस्से वाली भी लगती है शाहिद ये डाइनोसौर के मुह में थी इसलिए हमने इसे बचा लिया है तो अब इसे पजल में भेजते हैं क्या आपको याद है हमने सबसे पहले कौन सा बटन दबाया था लाल शहबाश अब बारी जामुनी की और अब समय हो गया हरे बटन को घुमाने का चलो गोल गोल घूमते रहो और अब जाओ फण फण स्लाइड में ओहो मुझे याद नहीं अब किस बटन की बारी है क्या ये नारंगी ओहो मैंने गलत बटन दबा दिया ठीक है कोई बात नहीं अगर कुछ गलत हो गया तो तुम इसे दुबारा करकर देख सकते हो चलो अब इस पीले वाले से कोशिश करते है हाँ हो गया और अब ये गुलाबी अरे यहाँ थोड़ी गड़बड हो गई थी पर अब ठीक है और अब बारी है नारंगी बटन की हाँ हो गया अब हमने अपनी दूसरी गेंद भी निकाल ली ये अभी भी गुस्से में लग रही है पर इसे मज़ा आया होगा अरे देखो दोस्तों एवरेस्ट हमारी तीसरी गेंद के साथ धन्यवाद एवरेस्ट अब हम इसके साथ खेल सकते हैं फिर मिलेंगे यहाँ आने के लिए धन्यवाद ये गें थोड़ी बेवकूफ लगती है और ये पीली और नारंगी है चलो अब हम पूरी कोशिश करेंगे इसे पजल से बाहर निकालने में चलो लाल बटन से शुरू करते हैं और इसके बाद जामूनी बटन दबाएंगे और ये आया मेरा मन पसंद पैरिस वील अब चलो उपर यहां से होते हुए मचली के पास इस बार मुझे याद है कौन सा बटन दबाना है ये पीला रोलर अब इस गुलाबी बटन से इसे नारंगी गुलेव तक पहुचाएंगे चलो अब इसे गोल की तरफ भेजो बहुत बढ़िया तुमने तो कमाल कर दिया चलो अब देखते हैं क्या हम इन तीनों गेंदों को एक साथ पहुचा सकते हैं ये रही दूसरी और ये तीसरी लाल बटन दबाते ही दोनों गेंदे अटक जाएंगी क्योंकि रास्ते में जामुनी गेंद है हमें कुछ अलग करना होगा जामुनी बटन दबाते ही जामुनी गेंद रास्ते से हट जाएगी अब हम लाल बटन दबा सकते हैं और हरे बटन को घुमा कर जामुनी गेंद को हिलाएंगे फिर हरी गेंद को तयार करके रखेंगे और इसे भी फैरिस वील में भेजेंगे फिर लाल बटन, जामुनी बटन और अब पीली गेंद भी जाने के लिए तयार है अब इन्हें स्लाइड टक पहुँचाने के लिए घुमाते रहो और अब इन सब को अगले अवरोध को पार करना होगा ये है एक अब दो और आखरी में तीसरे गेंद पर ये अटक गई हमें एक गेंद को बाहर निकालना होगा क्या ये हरी वाली सही है अब पीली और नरंगी गेंद के लिए जगह बन गई चलो पहली गेंद को भेजो ये आई अगली गेंद और आखर में हमारी आखरी गेंद गोल में पहुँच गई बहुत बढ़िया बच्चो हमने कर दिया चलो अब अपने आपको शाबाशी देने के लिए इस वीडियो को अभी लाइक करो बाई फिर मिलेंगे